Hello students and welcome to the next class of CBSE 10 mathematics. Exercise 5.2 हम कर रहे थे एंड क्वेश्चन नंबर 4 तक हमने सॉल्व कर लिया है। आज के क्लास में हम 5 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये है question number 5 students, find the number of terms in each of the following AP. यहाँ पे दो एपी आपको दिया हुआ है और इसमें जो नंबर ऑफ टर्म्स है ये फाइंड करने के लिए कहा गया है, ठीक है। तो पहला हम नंबर 1 का करेंगे। ये ऑलरेडी एपी में है बोला गया, तो इसमें से हम लोग नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करना है। तो ए एन इसमें क्या दिया हुआ है, ए एन दिया हुआ है 205, ठीक है। ए दिया हुआ है, ए मतलब होता है first term 7, and D is equal to कितना होगा, 13 माइनस 7, 13 माइनस 7 कितना होगा, 6, ठीक है। तो यहाँ से हमको नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करना है, दैट मीन्स एन का वैल्यू फाइंड करना है। ए एन का फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, ए एन का फॉर्मूला मैंने बताया था A plus N minus one D, यही फॉर्मूला हम यूज करेंगे इसमें। A N is equal to क्या दिया है, 205 दिया हुआ है, इज इक्वल टू ए का वैल्यू पुट करिए 7 है, एन पता नहीं है तो let it be N only, N plus N minus one, and D का वैल्यू कितना है, 6 है। 7 को इधर लेके आते हैं तो ये हो जाएगा 205, 7 इधर पे आ जाएगा minus seven is equal to six N minus six, ठीक है। तो 205 माइनस 7 कितना हो जाएगा, 198, 198, और माइनस सिक्स को इधर लेके आएंगे तो प्लस सिक्स हो जाएगा, is equal to six N, ठीक है। यहाँ पर इक्वल टू का साइन होगा। नाउ 198 प्लस 6 कितना हो जाएगा, 204 इज इक्वल टू, ये 6 को मैं इधर लेके आता हूँ तो डिवाइडेड बाय 6 हो जाएगा, is equal to N, and इसको आप कैंसिल कर सकते हैं 2 से, 2 3 जा 6, 2 1 जा 2, 2 0 जा 0, 2 2 जा 4, एंड ये 3 से कैंसिल हो जाएगा, 102 डिवाइडेड बाई 3 कितना होगा, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9 एंड 3 4 जा 12, ठीक है। तो ये हो जाएगा 34, एन इज इक्वल टू हो जाएगा 34। तो therefore number of terms, therefore number of terms in the AP will be 34, ठीक है। चलिए दूसरा वाला करते हैं। इसमें A N is equal to है माइनस फोर्टी सेवन, ए का वैल्यू कितना है 18 है, and D is equal to कितना है 15 1 बाई 2, इसमें से इसको माइनस करेंगे ना, माइनस एटीन, तो डी को एक्चुअली निकालना पड़ेगा। टू फिफ्टीन जा कितना होगा, thirty plus one, thirty one by two minus eighteen, नीचे कुछ नहीं है मतलब 1 लेंगे हम, 2 और 1 का एलसीएम कितना होगा, 2 होगा, ये थर्टी वन माइनस वन टू जा टू, टू एट जा थर्टी सिक्स, तो thirty one minus thirty six minus five by two, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डी, डी माइनस में भी आ सकता है। नाउ ए एन का फॉर्मूला यूज करते हैं, ए एन इज इक्वल टू क्या होगा, A plus N minus one D. तो ए एन कितना है स्टूडेंट्स, माइनस फोर्टी सेवन है, ए का वैल्यू है हमारे पास 18 प्लस एन पता नहीं है, एंड डी है माइनस फाइव बाई टू, ठीक है। तो इसको ब्रैकेट के अंदर रखना है क्योंकि ये माइनस है।
Which implies minus forty seven, ये एटीन को मैं इधर लेके आऊँगा तो माइनस एटीन हो जाएगा, is equal to minus five by two n minus minus plus five by two, ये हो जाएगा यहाँ पे टू, ठीक है। तो minus forty seven minus eighteen हो जाएगा minus sixty five is equal to, ये दोनों में आप एलसीएम करेंगे तो टू आ जाएगा, minus five n plus five which implies minus sixty five into two, ये टू इधर आएंगे तो हो जाएगा माइनस वन हंड्रेड एंड थर्टी, और ये प्लस फाइव को इधर लेके आएंगे तो माइनस फाइव हो जाएगा is equal to minus five n, minus one hundred and thirty and minus five ये हो जाएगा minus one thirty five is equal to minus five n, minus minus cancel, ठीक है। तो n is equal to क्या हो जाएगा, n is equal to हो जाएगा one hundred and thirty five by five is equal to n, therefore n is equal to one thirty five by five, one thirty five by five का वैल्यू कितना होगा, फटाफट कैंसिल कीजिए, फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन थर्टी फाइव यानी कि ट्वेंटी सेवन है ना, ये कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा। देयरफॉर इसका आंसर होगा number of terms, number of terms in the AP is twenty seven. तो पिछले क्लास में भी मैंने कुछ क्वेश्चन दिया था, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देता हूँ, जैसे कि नोट कर लीजिए फोर एट ट्वेल्व, ठीक है, एंड डॉट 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 सिक्सटी फोर, इसमें कितना सारा नंबर ऑफ टर्म्स है ये फाइंड कीजिए। एक और क्वेश्चन ले लीजिए, nine eighteen twenty seven seven hundred and twenty nine, इसमें कितना सारा टर्म्स है, ये दोनों आपका एक्स्ट्रा क्वेश्चन है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। मतलब जब आप नंबर फाइव करें होमवर्क में तब ये दोनों साथ साथ ये दोनों क्वेश्चन भी जरूर प्रैक्टिस करें, इससे आपका ये जो क्वेश्चन है इस तरह के क्वेश्चन को करने का, जल्दी करने का एक स्किल डेवलप होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं फटाफट। तो ये स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें पूछा है check whether minus one fifty is the term of AP eleven eight five two. तो यहाँ पर एक आपको एक एपी दिया हुआ है इलेवन एट फाइव टू और चेक करने के लिए कहा गया है जो माइनस वन फिफ्टी है इसका एक टर्म हो सकता है या नहीं हो सकता। तो यहाँ पर हम ए एन ले लेंगे वन फिफ्टी एंड ए इसमें कितना है, ए है इलेवन, डी कितना है ऑलरेडी बोल दिया एपी में, तो डी इज इक्वल टू हो जाएगा eight minus eleven minus three. One fifty को हम लोग ए एन मान के चलेंगे, let a n is equal to minus one fifty. अगर ये वन माइनस वन फिफ्टी इसका एक टर्म है तो एन का एक पॉजिटिव इंटीजर या नेचुरल नंबर में वैल्यू आएगा, ठीक है। ऑलरेडी एग्जाम्पल पे हम ऐसा क्वेश्चन किए हैं, a plus n minus one d, a n है minus one hundred and fifty is equal to eleven plus n, एन तो पता नहीं है, एंड डी है माइनस थ्री, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर बहुत लोग ऐसे लिख देते हैं जल्दबाजी में n minus one minus three, तो ये इंटू नहीं रह गया अगर आप इसको आप ब्रैकेट में नहीं लिखते हैं। एन माइनस वन और थ्री प्लस थ्री अगर ऐसे लिखते हैं तो ठीक है, इंटू मान सकते हैं, लेकिन अगर माइनस थ्री ऐसे लिखते हैं तो इसका मतलब कि एन माइनस वन से माइनस थ्री हो रहा है, तो इंटू इसको दिखाने के लिए ये ब्रैकेट में डालिएगा, ठीक है। अगर ये माइनस में है तो, प्लस में है तो कोई बात नहीं। ना माइनस वन फिफ्टी इलेवन को इधर लेके आए तो माइनस इलेवन हो गया, minus three into n minus three n minus three into minus one plus three, minus one fifty minus eleven क्या हो जाएगा, माइनस वन हंड्रेड एंड सिक्सटी one, ये प्लस थ्री को इधर लेके आ जाता हूँ तो माइनस थ्री हो जाएगा, is equal to minus three n. बताइए minus one sixty one minus three कितना होता है, minus one sixty one minus three minus one hundred and sixty four, minus one hundred and sixty four, ये माइनस थ्री को इधर लेके आ जाता हूँ तो ये डिवाइडेड बाय माइनस थ्री हो जाएगा, is equal to n, minus minus cancel. अभी ये जा रहे हैं क्या वन सिक्सटी फाइव वन सिक्स सिक्सटीन कितना जाता है देखते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन फोर थ्री फोर जा ट्वेल्व पॉइंट थ्री सिक्स जा eighteen, fifty four point six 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 आ रहा है, ठीक है। डिवाइड करके देख लीजिएगा, fifty four point six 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 चलता जाएगा। तो ये एन का जो है एक पॉजिटिव इंटीजर में नहीं आया है, ये इंटीजर नहीं है, डेसिमल नंबर है, तो देयरफॉर हम लिखेंगे minus one fifty is not a term of the given AP, ठीक है। नाउ इसका भी कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ मैं प्रैक्टिस करने के लिए, फॉर प्रैक्टिस, और ये क्वेश्चन आपके कॉपी में होना चाहिए, लिखिए। चेक, सेम क्वेश्चन रहेगा, check whether eighty is a term of the AP four six eight ten dot dot dot. एक और क्वेश्चन ले लीजिए, check whether minus sixty five is a term of the AP. ये चेक वेदर मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है ना, ये इसी के कंटिन्यूएशन है, देखना। तो one hundred ninety five ninety dot dot, तो ये दो क्वेश्चन को जो है प्रैक्टिस करना जरूर, ठीक है। तो देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन बोले find the thirty first term of an AP whose eleventh term is thirty eight. इसमें दो चीज दिया, इलेवेंथ टर्म दिया thirty eight and sixteenth term is seventy three. AP का हमको फर्स्ट टर्म लास्ट टर्म कुछ नहीं दिया, ये दिया हुआ है क्या आ, कि जो इलेवेंथ टर्म है वो है थर्टी एट एंड जो सिक्सटीन्थ टर्म है वो है सेवेंटी थ्री, और आपको बोला है थर्टी फर्स्ट टर्म फाइंड करने के लिए, मतलब ए थर्टी वन फाइंड करने के लिए। दिया क्या हुआ है, ए इलेवन दिया हुआ है थर्टी एट, ए इलेवन मतलब ए प्लस ten d है कि नहीं, a plus eleven minus one d जो कि टेन डी हो जाएगा is equal to thirty eight. ये हो गया equation one. A sixteen is equal to कितना है seventy three, which implies a sixteen क्या हो जाएगा, a plus fifteen d is equal to seventy three, equation two. Now equation one को इक्वेशन टू से सब्ट्रैक्ट करें, equation one subtracting equation one from equation two, we get, देखते हैं क्या हमको मिलता है, a plus fifteen d is equal to seventy three, a plus ten d is equal to thirty eight. ये माइनस करना है तो नीचे का साइन चेंज हो जाएगा, plus a minus a cancel, fifteen minus ten, five d, seventy three minus eighteen, ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी थर्टी फाइव, ठीक है, हाँ थर्टी फाइव। तो d is equal to कितना हो जाएगा थर्टी फाइव बाई फाइव, d का वैल्यू हो गया सेवन। हम क्या करेंगे, d का value putting d is equal to seven in equation, कोई भी इक्वेशन में पुट करिए, हम कर रहे हैं इक्वेशन वन में put, in equation one we get a plus ten into seven is equal to thirty eight, तो a is equal to कितना हो जाएगा थर्टी एट माइनस सेवेंटी, क्योंकि ये टेन इंटू सेवन कितना हो जाएगा सेवेंटी होगा, जो प्लस में है इधर आएगा माइनस हो जाएगा, तो a का वैल्यू हो गया स्टूडेंट्स यहाँ से ट्वेंटी थर्टी टू, ठीक है, minus thirty two, actually minus thirty two, a का वैल्यू हो जाएगा माइनस थर्टी टू, ठीक है। तो a मिल गया हमको और d मिल गया हमको, तो ए थर्टी वन निकालने से कौन रोक सकता है, अभी कोई रोक सकता है क्या? ए थर्टी वन का फॉर्मूला क्या होगा, ए थर्टी वन होगा a plus thirty one minus one d, मतलब a plus थर्टी डी हो जाएगा, is equal to minus thirty two plus thirty into d का वैल्यू कितना है, d का वैल्यू है सेवन, है ना, ये देखिए d का वैल्यू सेवन निकाला हमने, तो minus thirty two plus two hundred and ten, ठीक है। अब two hundred, two hundred and ten से अगर हम लोग थर्टी टू माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा one hundred and seventy eight. Minus करके देखिए रफ में, two hundred and ten minus thirty two, eight nine ten carry one four seven eleven carry one, one seventy eight, ठीक है। तो इसका मतलब जो थर्टी फर्स्ट टर्म है, जो क्वेश्चन में पूछा है, thirty first term of the AP is one hundred and seventy eight, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
तो ये है students next question, question number eight. Question number eight में क्या बोला है, an AP consist of fifty terms, एक एपी में 50 टर्म्स है, of which third term is 12, यानी कि हमको ए थ्री दिया हुआ है, ए थ्री कितना दिया हुआ है, ए थ्री बोला है 12, and the last term is 106, last term मतलब ए एन, ठीक है। Find the twenty ninth term, तो लास्ट टर्म इसमें बोला है 106 और इसमें टोटल टर्म कितना है, 50 टर्म्स है, तो लास्ट टर्म हमारा क्या हो जाएगा, ए फिफ्टी हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा आपको इनडायरेक्टली चीज बताया गया, ठीक है। पहले बोल दिया कि 50 टर्म है जिसमें तीसरा वाला टर्म 12 है, मतलब 12 है, तो ए थ्री हो गया हमारा 12, और जो लास्ट टर्म है, तो लास्ट टर्म कौन सा होगा, इसमें 50 टर्म है तो लास्ट टर्म 50वां टर्म होगा ना, तो इसलिए ए फिफ्टी हो गया 106 और बोला है find the twenty ninth term. अब इसका मतलब जो है बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन जैसा हो गया कि हमको दो टर्म दिया हुआ है भैया और एक तीसरा टर्म निकालने के लिए कहा गया है। तो पिछले वाले में हमने क्या किया था, इक्वेशन बना के किया था, बिल्कुल वैसा ही इसमें भी करेंगे। तो A three is equal to twelve है, ए थ्री का फॉर्मूला क्या होगा, A plus three minus one D, यानी कि A plus three minus one मतलब two D, A plus two D is equal to twelve, ये हो गया एक इक्वेशन। उस तरह से ए फिफ्टी कितना है, एक सौ छः है, तो A plus fifty minus one D मतलब forty nine D is equal to कितना हो जाएगा, 106। तो दो इक्वेशन मिल गए हमको। हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्टिंग, अरे pair of linear equation in one variable solve किया कि नहीं, वही तो है, subtracting equation two from equation one we get, हम इक्वेशन 2 को भी सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं 1 से, या 1 को भी 2 से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, एक ही बात है। 2 को हम कर रहे हैं इस, इस स्टेटमेंट के हिसाब से 2 को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो 1 वाले को नीचे लिखना है, ऊपर लिखना है सॉरी 1 को 106। अब माइनस करें तो नीचे का साइन चेंज हो जाएगा, माइनस करेंगे तो ये तो पता ही है आपको, plus A minus A cancel हो जाएगा, two D minus forty nine D ये हो जाएगा माइनस फोर्टी सेवन डी। अब ट्वेल्व माइनस वन जीरो सिक्स ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी फोर माइनस नाइन्टी फोर, ठीक है, minus minus cancel, D is equal to हो जाएगा नाइन्टी फोर बाई फोर्टी सेवन। तो डी का वैल्यू इसमें से कितना आएगा, 47 कितना जा 94 होता है, फटाफट टेबल टेबल 47 वन जा 47, 47 टू जा 94, तो therefore D is equal to 2। कई बच्चे क्या है ना इसको डिवाइड करने लग जाएंगे, अच्छी बात है डिवाइड करना चाहिए, लेकिन मेरे कहने का मतलब है क्लास 10 के बच्चों का है ना ये जवानी आना चाहिए कि फटाफट देखते ही इसको पता चल जाए, क्योंकि देखिए 7 है पीछे, ऑब्वियसली 2 मल्टीप्लाई करने से 4 आने का चांसेस है, तो 2 से फटाफट दिमाग में मल्टीप्लाई कर लिए, 47 टू जा 94, तो डी का वैल्यू हमको मिल गया। एंड क्या निकालने के लिए बोला गया है, ए ट्वेंटी नाइन निकालने के लिए बोला गया है, तो ए भी तो चाहिए उसके लिए। तो पुटिंग हम क्या करेंगे, putting d is equal to two in equation one. अच्छा, मैं इक्वेशन वन में करता हूँ हमेशा, ये मेरा आदत है, आप चाहे तो इक्वेशन टू में भी करेंगे, कर सकते हैं, ठीक है ना। दोनों में करने का जरूरत नहीं, किसी एक में करना है। तो a plus two into two is equal to twelve, two into two कितना होगा, फोर होगा, ट्वेल्व माइनस फोर कितना होगा, एट होगा। Therefore a is equal to कितना होगा, एट। तो ए का वैल्यू भी मिल गया। तो अब कौन रोक रहा है, तो ए ट्वेंटी नाइन निकालने में, ए ट्वेंटी नाइन क्या हो जाएगा, a plus twenty nine minus one d. अरे देखो ना फॉर्मूला क्या है, ए एन is equal to क्या है, a plus n minus one d. तो एन के जगह ट्वेंटी नाइन रख दिया हमने, a plus twenty nine minus one d आ गया। अभी जो ए का वैल्यू निकाला है वो कितना निकाला है, एट निकाला है। ट्वेंटी नाइन माइनस वन कितना होता है, तो बच्चे भी बता देंगे ट्वेंटी एट है। डी कितना है, डी सर ट्वेंटी एट है, तो चलो सॉरी डी टू है, टू तो टू है। तो eight plus twenty eight into two कितना होता है, बोले सर फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है। फिफ्टी सिक्स एट प्लस एट कितना सर, सिक्सटी फोर होता है। तो यानी कि therefore the twenty ninth term is कितना, सही बोले sixty four, twenty nine term is sixty four, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर एट बहुत ही आसान था, seven eight almost similar question था। आपको इसका एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं नहीं दे रहा हूँ, अगर आपके पास एक्स्ट्रा कोई बुक है तो उसमें इस तरह क्वेश्चन मिलता है तो आठ दस प्रैक्टिस कर डालिए अभी के अभी, ठीक है। तो इसका जनरल।